Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Malaviya National Institute of Technology Jaipur MNIT Jaipur का तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल के आया था नॉन टीचिंग पोस्ट में ग्रुप सी कैटेगरी में इसका रिक्रूटमेंट निकल के आया था जनवरी महीना में। तो इसका एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर हो गया है और इसमें कितना कितना स्टूडेंट सिलेक्टेड किया गया है, senior technician, technician, junior assistant, तो अलग अलग शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट आप लोगों का जारी किया गया है। तो आप लोगों को मैं सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ। जो भी स्टूडेंट आज मेरे चैनल में नए हो सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। आने वाला हार्ड टेक्निकल जॉब का आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं MNIT का मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। तो आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ एलिजिबल कैंडिडेट। आप देख सकते हैं इसका बाद एक नया विंडो ओपन हो जाएगा, list of revise eligible candidate syllabus, schedule for trade and skill test for various non teaching post group C. तो junior assistant, senior technician, lab attendant, senior assistant, office attendant, technician वालों के लिए शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट निकाला गया है। तो मैं टेक्नीशियन का लिस्ट डाउनलोड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं list of eligible candidate for the post of technician department wise, अलग अलग डिपार्टमेंट था, जैसे आर्किटेक्चर एंड प्लानिंग डिपार्टमेंट था, इसके बाद सिविल इंजीनियरिंग। तो इसमें आप लोग का अलग अलग कैटेगरी में रिक्रूटमेंट आया था। तो टोटल कितना फॉर्म फिलअप हुआ वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो अपना अपना हिसाब से अपना जो भी ट्रेड है या पोस्ट है उसका अकॉर्डिंग आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। अगर आप लोग जूनियर असिस्टेंट, सीनियर टेक्नीशियन से बिलोंग करते हो तो उस पीडीएफ को डाउनलोड करके अपना नेम सर्च करके देख लेना आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है कि नहीं। इसका बाद आप देख सकते हैं क्लिक है to download and print application form. अगर आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म खो गया है तो आप लोग फिर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म रीप्रिंट करने के लिए आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। इसका बाद आपको रजिस्टर्ड यूज़र लॉगिन इधर आपको जाना पड़ेगा। इसका बाद आपको पोस्ट सिलेक्ट कर लेना पड़ेगा। सोचो अपना आप टेक्नीशियन पोस्ट है तो टेक्नीशियन आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद यूज़र आईडी पासवर्ड देकर लॉगिन करने के बाद अपना अपना एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोग प्रिंट कर सकते हैं। इसका बाद आपको फिर से जाना पड़ेगा schedule for written test and trade test. तो शेड्यूल आपको डाउनलोड करके मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं एग्जाम शेड्यूल मैंने डाउनलोड कर लिया हूँ। तो सबसे पहले ऑफिस अटेंडेंट और लैब अटेंडेंट के लिए थर्ड अगस्त एग्ज़ाम होने वाला है। टाइम सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक। Venue VLTC MNIT Jaipur में आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला है। स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट आप देख सकते हैं नेक्स्ट डे आप लोग का होने वाला है सुबह 10 बजे से। और इसका एग्ज़ाम सेंटर आप देख सकते हैं central computer centre MNIT Jaipur. इसके बाद जूनियर असिस्टेंट और सीनियर असिस्टेंट के लिए फिफ्थ अगस्त 2021 आप लोग का एग्जाम है। टाइम आप लोग का सेम है और नेक्स्ट डे आप लोग का स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट हो जाएगा।
इसका बाद आप देख सकते हैं टेक्नीशियन और सीनियर टेक्नीशियन पोस्ट के लिए आप लोग का एग्जाम डेट है सेवेंथ अगस्त 2021। एग्जाम टाइम सेम है, दो घंटे का आप लोग का एग्जाम होने वाला है। और आप लोग का स्किल टेस्ट होने वाला है एट अगस्त। नेक्स्ट डे आप लोग का स्किल टेस्ट हो जाएगा। सुबह दस बजे से आप लोग का स्किल टेस्ट होगा और आप लोग का venue concern department MNIT Jaipur में आप लोग को जाना पड़ेगा। ओके, इसका बाद मैं आप लोग को रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस डाउनलोड करके दिखा देता हूँ आप लोग का एग्जाम में क्या क्या पूछे जाएगा। इसका बाद आप देख पाएंगे सिलेबस आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी पोस्ट में आप लोग फॉर्म फिलअप किए उसी पोस्ट का सिलेबस आपको डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। टेक्नीशियन और सीनियर टेक्नीशियन का सिलेबस मैं डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जो भी पोस्ट में आप लोग फॉर्म फिलअप किए तो उसका अकॉर्डिंग आप लोग डाउनलोड कर लेना। आप देख सकते हैं टेंटेटिव स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आप लोग का टोटल दो स्टेज में एग्जाम होगा। पहले एमसीक्यू टेस्ट आप लोग का हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है, इसके लिए दो घंटा टाइम रहेगा। इसका बाद जो भी स्टूडेंट इसमें क्वालिफाई करेगा वो सभी स्टूडेंट को स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट जिसको बोलते हैं उसमें आप लोग को बुलाएगा। उसमें दो घंटे का टाइम रहेगा, डेढ़ सौ मार्क्स का आप लोग का एग्जाम होगा। टोटल अढ़ाई सौ मार्क्स का आप लोग का एग्जाम होगा। इसका बाद आप देख सकते हैं MCQ test is qualifying only, तो एमसीक्यू टेस्ट में आप लोगों को जस्ट क्वालिफाइंग करना पड़ेगा। ओके, इसका बाद आप देख सकते हैं syllabus for paper one. MCQ test के लिए आप लोग का सिलेबस क्या रहेगा, general science, general awareness, reasoning ability, mathematical ability, general English, general Hindi, general awareness of rules of central government, NIT के बारे में आप लोग को डिटेल्स में पढ़ के जाना पड़ेगा। इसके बाद नोट सेक्शन में आप देख सकते हैं all question are objective type, carry one marks each with negative marking one by three. One by three आप लोग का नेगेटिव मार्किंग रहेगा और एक एक क्वेश्चन के लिए एक एक मार्क्स रहेगा। इसका बाद आप देख सकते हैं candidates who score a minimum cut off as decided by MNIT। MNIT जो भी कट ऑफ आप लोग का डिसाइड करेगा वो कट ऑफ का अगर आप लोग क्वालिफाई करते हैं तो आप लोग को स्किल टेस्ट आप लोग को स्किल टेस्ट के लिए बुलाएगा।
इसका बाद आप देख पाएंगे पेपर टू स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट। इसमें आप लोग का अपना ट्रेड से और अपना कॉन्सर्न डोमेन से जो भी ट्रेड से आप लोग बिलोंग करते हैं उसी ट्रेड से आप लोग को प्रैक्टिकल करने दिया जाएगा और क्वेश्चन भी आप लोग को पूछे जा सकता है। ठीक है, तो ये था सीनियर टेक्नीशियन और टेक्नीशियन पोस्ट का स्किल टेस्ट और रिटन टेस्ट का सिलेबस। इसका बाद जूनियर असिस्टेंट और सीनियर असिस्टेंट का भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा। तो जो भी स्टूडेंट आज मेरे चैनल में नए हो सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.